आधा के बहुत प्रिसिद्ट और जाने वाले मौल में मौझूद है GIP मौल में आद देख सकते हैं यहाँ पर जो हैं इंटरनेशनल डांस दे के उपलक्ष में आज यहाँ पर एक कारीक्रम का अरजन किया गया डांस का जिसमें देख सकते हैं अब जो NCR के जाने मानने संस्तान है, संगीत के उन्होंने यहाँ परस्तुती दी, अभी हम बातचीत करेंगे जो GIP मोल के इससे डारेक्टर मार्केटिंग है, सहीद समीम अनवल जी से जानेंगे आज के कारियकरम के बारे में सदेगी बहुत ही अच्छा कारियकरम रहा हमने तो देशे में ही शामिल देता है कि हम अपनी संस्किर्थी से यहाँ आने वाले बच्चों को खासर से अवगत कराएं जैसे आज इंटरनेशन डांस जे था उस पर हम वेस्टरन डांस का एक प्रोगाम करके छोड़ सकते थे लेकिन हमने बिविन परांतों के दांसे यहाँ कराएं ताके लोग उससे सीखें बच्चे पूछेंगे कहां का है कैसा है उनके सामने वो अपनी संस्किर्थी से अफगत हो सब्सक्राइब सीधा सीधा उदेश्य यही होता है अज ग्यानिश्वर इस्टिट्टूट के बच्चे थे थे अगराजय सेंटर के बच्चे थे और परवती एकला संगम के प्रोफेशनल आर्टिस्ट है और शाही में एक और्नाइजिशन नहोंने अपने मनिपूरी और नौर्थ इसकर नोंने डांस इस यहां पर दिये और निदाद एकेडमी हैं उन्होंने और इसा और असम के यहां प्रोफेशन दी पंजाब से आये थे स्विशल पंजाब से ही उकलागार आये थे बहुत अच्छा भांगना आपने देखा कैसे माहौल बन गया तो समय तो सब विविन प्रांतों से बच्चे हैं यहां पर आये लेकिन आपने संस्कृति के आधार पर आज कारिक्रम किया क्या मैसिज देना चाहिए आप लोगे मैसिज संस्कृति कोई भी बुरी नहीं होती लेकिन हर चीज के क्लिमिट होती हो हम किसी भी संस्कृति के चक्र में अपनी संस्कृति को जो हमारा मुलमूत आधार है उसको ह हमारा उद्देश ही रहता है लोग शॉफिंग करने आते हैं तो उनको को यहां इस तरह के कारिक्यम मिलें जो बच्चे सीखें अब जो बच्चे छोटे बच्चे इन डांस कर रहे तो देख के हो सकता है कुछ बच्चों ने काओ को मैं भी डांस सीखूंगा मैं भी